इस सामान्य हिंदी का मतलब होता है व्याकरण, ठीक है। क्या होता है इसका मतलब? व्याकरण। जो आप हिंदी का व्याकरण पढ़ते हैं, हम इसके अंतर्गत वो चीज़ें पढ़ते हैं। तो जब हम इसके व्याकरण की बात करते हैं या फिर हम कहें कि हमारी परीक्षा में जो पूछा जाता है, जैसे हमारी जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं, उन परीक्षाओं में जो हमसे पूछा जाता है, उन उन सारे टॉपिक को यहाँ पे हम इकट्ठा करके जो पढ़ते हैं वही हमारा सामान्य हिंदी के अंतर्गत आता है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैं आपकी जो हिंदी है उसको एक चक्र में पढ़ाती हूँ, ठीक है। इस तरह का चक्र हम मान लेंगे कि हमारी जो क्लास है ये इस तरह से तीन सिरे में शुरू होगी, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यानी एक होता है हमारा भाग वन। भाग वन में हमारी जो क्लास चलती है वो चलती है वर्णमाला से, ठीक है। दूसरा होता है हमारा भाग टू, और ये जो भाग टू होता है इसमें जो हमारी क्लास चलती है वो पद के भेद से, पद के भेद यानी जिसे हम संज्ञा से शुरुआत कह सकते हैं कि संज्ञा से शुरुआत होती है। और तीसरा जो पार्ट आता है हमारा भाग थ्री, इस भाग थ्री में जो हमारी शुरुआत होती है वो अलंकार से होती है। ये पूरी हिंदी हम इस तरह से कवर करते हैं, ठीक है। और ये इस तरह से चलता है चक्र कि एक बार चक्र यहाँ से शुरू होके ये ऐसे ऐसे राउंड राउंड चलता रहता है। तो हम अपने यूट्यूब पर क्लास इसी तरह से लेंगे, ठीक है। तो ये जो बैच मैं शुरू करने जा रही हूँ, पहले मैंने सोचा था कि मैं वर्णमाला से शुरू करूँ, लेकिन वर्णमाला, वर्तनी, संधि, ये तीन टॉपिक मैंने आप लोगों को बहुत बार कराए। हमारी YouTube चैनल पर ये बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई हैं इन सारे टॉपिक की। तो मैंने सोचा कि इस बार हम अपने बैच को भाग टू से शुरू करते हैं। भाग टू मतलब पद के भेद से। हम यहाँ से अपने इस पार्ट को शुरू करेंगे और इसमें भाग तीन पढ़ते हुए फिर वापस भाग वन वर्णमाला पे आएंगे, यानी हम इसे भी पढ़ेंगे। और आप लोगों को पता ही है कि हमारी क्लास जो है वो तीन दिन चलने वाली है। एम डब्ल्यू एफ में हम इस क्लास को लेंगे, तो शाम को सात बजे हम इस क्लास को लेने वाले हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। तो हम लोग हिंदी के आ, पद से शुरू करने वाले हैं, जो हिंदी में हम पढ़ते हैं पद के भेद, यानी जब शब्द आते हैं पहले हमने हम सीखते हैं वर्ण, वर्ण मिलकर बनाते हैं शब्द, और जब हम शब्द का वर्गीकरण करते हैं तो व्याकरण के आधार पर हमारे जो शब्द हैं वो दो प्रकार के होते हैं, विकारी और अविकारी। तो उसी को हम कहते हैं पद के भेद। अब हम यहीं से चीज़ों को शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको परिचय दूंगी। जैसे हम यहाँ पर जब हमने वर्ण को मिलाकर एक अर्थ दिया, सार्थक अर्थ, तो ये बनता है हमारा शब्द, ठीक है। तो इस तरह से हमारी हिंदी में शब्द इकट्ठे हो जाते हैं और जब हम इन शब्दों का वर्गीकरण करते हैं तो हम व्याकरण के आधार पर हम पद में लेकर आते हैं इसे। आप ध्यान रखिएगा, शब्द और पद इन दोनों में क्या अंतर है, क्या ये दोनों एक ही हैं या इन दोनों में अंतर है। तो जब हम बात करते हैं तो हमें पता चलता है ऐसे तो ये एक ही चीज़ के लिए कहा जाता है, लेकिन इन दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है। थोड़ा सा अंतर क्या होता है, जो शब्द होता है इसे हम स्वतंत्र रूप से प्रयोग कर सकते हैं, या कहें कि जब कोई शब्द स्वतंत्र रूप में प्रयोग में आता है तो वो शब्द कहलाता है। और पद क्या होता है, जब कोई शब्द किसी वाक्य के अंदर, ठीक है, जब कोई शब्द किसी वाक्य के अंदर प्रयोग में आता है तब वो शब्द शब्द न कहलाकर क्या कहलाता है, पद कहलाता है। जैसे मान लो हमने एक शब्द लिया, हमारे सामने है एक नाम है मोहन, ठीक है, दूसरा हमने नाम लिया पढ़ना, ये भी हमारा शब्द हो गया, ठीक है, तीसरा हो गया किताब। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे कहूँ कि मोहन, पढ़ना और किताब ये सब क्या हैं, तो आप कहेंगे कि ये शब्द हैं, ठीक है, ये क्या हैं, शब्द हैं। लेकिन अगर मैं इन तीनों शब्दों को मिलाकर अगर मैं एक वाक्य बना दूं कि मोहन किताब पढ़ता है, ठीक है, अगर मैंने इससे इस तरह से लिख दिया तो अब ध्यान रखिएगा कि ये जो मोहन शब्द है या ये जो किताब शब्द है या ये जो पढ़ता शब्द है, ये हमारा क्या हो गया, ये शब्द ना रहकर अब पद कहलाएगा। बस इतना ही अंतर होता है शब्द और पद में। तो जब हम इसको क्या नाम दे देते हैं, पद, तो अब देखिए पद से क्या है, ये एक तरह की पदवी है, ठीक है, पदवी। तो अब ये इसको कौन सा पद मिला है तो हमें ये जानना है। तो ये जो पद होते हैं, ये पद भी हमारे क्या होते हैं, इनके भी भेद होते हैं। तो इनके क्या भेद होते हैं, कितने भेद होते हैं, अब हम ये जानेंगे। तो जब हम बात करते हैं पद के भेद की, तो ये दो प्रकार के होते हैं, आपको पता ही है, विकारी और दूसरा आ जाता है इसके साथ अविकारी, ठीक है। अब हम इन्हीं के बारे में जानकारी लेंगे कि जब हम पद के बारे में बात करते हैं तो ये दो प्रकार के कौन-कौन से हो गए। बात समझ में आई आप लोगों को? यहाँ पे हमारे छात्र कुछ पूछ रहे हैं।
आ, कुछ छात्र अपने मतलब अलग अलग, देखो आप लोग ना यहाँ के आ, कमेंट कर रहे हो, मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ, अगर आप लोग सच में पढ़ने आए हो तो मैं आपसे यही कहूँगी कि फिर आप लोग ना पढ़ाई करो, फिर ये कमेंट वगैरह मत करो जैसे आप लोग यहाँ पे लगातार कमेंट कर रहे हैं, और फिर फोकस करो आप पहले अपने बोर्ड पर। मैं आप लोगों को क्लास के अंत में आप लोगों से बात करूंगी। और एक चीज़ और भी, जैसे आप में से बहुत सारे छात्रों का ना ये वाली प्रॉब्लम होती है कि मैम आप अगर बात नहीं कर, मतलब आप पढ़ा रहे हैं, आप अगर कमेंट नहीं देखेंगी तो हमारे डाउट का क्या होगा। ये जो आपको अपने अंदर ना डाउट वाली जो समस्या रहती है, मैं आपको सच बताऊं आप लोगों को पढ़ना आता ही नहीं है। अगर आप पहले टीचर को सुने, उसके बाद अपने जो आपने पढ़ाई पढ़ी है उसको मनन करें, और तीसरे पॉइंट पर फिर आप देखें कि हाँ हमारे दिमाग में कोई डाउट है, तो आप पाएंगे तब आपके दिमाग में कोई डाउट नहीं रहता। लेकिन आप लोग ना उल्टा करते हैं, आप लोग ना तो पहले पढ़ के आए हैं, ना आपके दिमाग में कहीं कुछ थोड़ा सा फ्रेम है ना कुछ। जैसे ही टीचर ने यहाँ पे एक शब्द लिखा, पढ़ाना शुरू किया, तो जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पे कहा कि पद, तो एकदम से आप सुनेंगे समझेंगे नहीं तो बोलेंगे ये पद क्या होता है, तुरंत आपके दिमाग में आ जाएगा ये पद क्या होता है, पहला डाउट आ गया। फिर मैं आपको बताऊंगी कि पद दो प्रकार के हो गए, अभी विकारी और अविकारी, तो एकदम से आप अपने दिमाग में ये विकारी क्या होता है, अरे भाई टीचर को बताने दो, टीचर को पढ़ाने दो, एक एक करके आप पढ़ते जाओ और जो दिमाग में आपके डाउट आता जाए उसको रफ कॉपी पे लिखते जाओ। और फिर उसके बाद देखो कि जब आपकी क्लास खत्म हो जाती है, वो टॉपिक खत्म हो जाता है, क्या आपके दिमाग में कोई डाउट बचा? और अगर आपके दिमाग में डाउट बचता है तो फिर आप उस समय अपना डाउट पूछिए। बात समझ में आ गई ना? तो अच्छे बच्चों की तरह ध्यान से पढ़ो। अब देखो मैं फिर से बता रही हूँ, आप लोग पढ़ने आए हो तो ईमानदारी से पढ़ो, मैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए आई हूँ तो ईमानदारी से पढ़ाने आई हूँ। अब मैं यहाँ पे ये नहीं करूँगी कि मैं यहाँ पे पढ़ा रही हूँ फिर कमेंट देख रही हूँ फिर आपसे बात कर रही हूँ, तो ये मेरी मजबूरी है कि मुझे देखना पड़ रहा है कमेंट आपकी तरह, क्योंकि आपकी नॉन स्टॉप कमेंट चल रही हैं। तो मैं इसलिए आप लोगों से यही कहूँगी कि सावधानी से बैठ के आप पढ़ो, और मैं आपके बाद कमेंट नहीं देखूंगी, लास्ट में ही देखूंगी, ठीक। बाकी आप जो लाइक और शेयर करने वाली चीज़ है वो अपने आप करते रहना, अपनी जिम्मेदारी समझते हुए, ठीक है। मैं तब तक पढ़ाती हूँ, समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं हम। तो हम लोग यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। अब हम बात कर रहे थे यानी पद के प्रकार की। तो आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है विकारी शब्द और दूसरा होता है अविकारी शब्द। अब ध्यान रखिएगा, यहाँ भले ही मैंने क्या लिखा है, शब्द लिखा है, लेकिन आपको पता है शब्द या पद, ठीक, शब्द या पद।
तो हम इन दोनों की बात कर रहे हैं, ये दोनों होते क्या हैं, कैसे होते हैं, चलो इसके बारे में जान लेते हैं। गौर से समझिएगा, जब हमने बात करी विकारी तो ध्यान रखिएगा ये जो विकारी शब्द है ये किससे बना है? विकार शब्द से बना है, और इस विकार का मतलब होता है परिवर्तन। विकार का मतलब क्या होता है? परिवर्तन। तो अब इस बात को अपने दिमाग में समझ लीजिए कि जिन शब्दों में किसी भी प्रकार का परिवर्तन होता है वे शब्द हो गए विकारी, और जिन शब्दों में अब दूसरा शब्द बना है अविकारी, तो ध्यान रखिए विकारी के आगे अ लगा है, मतलब परिवर्तन नहीं। तो जिन शब्दों में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता तो वो क्या हो गए? अविकारी। अब सवाल उठता है कि परिवर्तन कैसा, समझ रहे ना? देखो पढ़ने का तरीका इस तरह से है, एक एक पॉइंट को समझना है। सवाल उठा कि परिवर्तन कैसा, तो फिर हमें जवाब मिलता है कि जो शब्द लिंग, वचन, कारक और काल के प्रभाव से परिवर्तित हो जाते हैं वे शब्द हमारे क्या कहलाते हैं? वे शब्द हमारे विकारी शब्द कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं, जैसे शब्द है हमारे सामने लड़का। अगर लड़का का हम लिंग देखें, लिंग चेक करें तो हमें पता चलता है कि लड़का तो है पुल्लिंग, इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? लड़की। ठीक है। अब अगर हम इसका वचन चेक करें तो हमें समझ में आता है कि लड़का जो शब्द है ये है एक वचन, और इससे इसका बहुवचन क्या बनेगा? लड़के। समझ गए? तो यानी लड़का शब्द से लड़की में परिवर्तन आ रहा है, लड़का शब्द से लड़के में परिवर्तन आ रहा है। तो ये जो परिवर्तन हुआ, इसी परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? विकारी। ठीक है, इसी परिवर्तन को क्या कहते हैं? विकारी। और इन मतलब विकार, और जिन शब्दों में ये होता है परिवर्तन उन्हें हम विकारी पद या विकारी शब्द कहते हैं। बात समझ में आ गई? इस तरह का परिवर्तन हमें चार प्रकार के पदों में मिलता है। समझ गए? चार प्रकार के पदों में वो कौन कौन सा? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। इन चार पदों में हमको देखने को मिलता है इस तरह का परिवर्तन। जैसे उदाहरण के तौर पर हमने एक शब्द और लिया, जैसे शब्द है मैं। इस मैं शब्द के साथ हमने को कारक चिन्ह लगाया तो शब्द बना मुझको। इस मैं शब्द के साथ ही हमने से कारक चिन्ह लगाया तो क्या बना? मुझसे। तो ये जो परिवर्तन आ रहा है, इसी परिवर्तन को हमने विकार कहा था और उससे बने वाले शब्द विकारी। तो बात समझ में आ गई। अब इससे देखते हैं हम यहाँ पर अविकारी पद की बात करते हैं, तो यानी जिनमें परिवर्तन ना हो। अब हमें पता है किन में परिवर्तन नहीं, जिन शब्दों पर लिंग, वचन, कारक और काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और इनसे ये शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं आता, वे शब्द हमारे क्या कहलाते हैं? अविकारी पद कहलाते हैं। जैसे हमारे सामने उदाहरण के तौर पर दिया शब्द है यथा, यथा का अर्थ होता है के अनुसार, कहते हैं यथा स्थिति यथाशक्ति। क्या यथा पर कोई लिंग, वचन, कारक, काल का कोई प्रभाव पड़ता है? कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसी तरह से जैसे शब्द है इधर, शब्द है और, शब्द है इसलिए, तो ये जो हमारे शब्द हैं इन सारे शब्दों पर लिंग, वचन, कारक, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो ये हमारे क्या कहलाते हैं? अविकारी कहलाते हैं। और अविकारी जो हमारे पद होते हैं वे भी चार प्रकार के होते हैं। उनके अंदर कौन कौन से होते हैं? तो उनके अंदर होता है क्रिया विशेषण, दूसरा पद आता है समुच्चय बोधक, तीसरा पद आता है संबोधन संबंध बोधक, तीसरा चौथा आता है विस्मयादि बोधक। ये चार प्रकार के हो गए। तो अब यहाँ पर ये जितने भी हमने पढ़े, चार इधर और चार इधर, तो ये टोटल हमारे आठ पद हो गए, ठीक है। तो अब इन आठ पदों को हमें एक एक करके समझना है, एक एक के एक एक करके पढ़ना है कि इनमें ये क्या क्या होता है। तो आज की क्लास में हम सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं संज्ञा पद को, ठीक है। किसको पढ़ने जा रहे हैं? संज्ञा पद को। तो हम जान जानेंगे यहाँ पर कि हमारे संज्ञा पद क्या क्या होते हैं, ठीक है। चलिए अब इसके आगे हम बढ़ते हैं। तो हम यहाँ पर संज्ञा के बारे में जानना चाहते हैं। संज्ञा हमारा विकारी पद है। अब इसकी परिभाषा क्या है? अब आपने बचपन से इस परिभाषा को बहुत बार पढ़ा होगा, अपनी परीक्षाओं में कई बार लिखा भी होगा। तो परिभाषा क्या कहती है? संज्ञा उस विकारी शब्द को कहा जाता है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु, भाव, जीव और स्थान के नाम का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आपको फोकस क्या करना है। यहाँ पे कहा है कि कौन कौन सी चीज, किसी व्यक्ति, वस्तु, भाव, कोई प्राणी यानी जीव जो है ना, प्राणी, और किसी स्थान के नाम का बोध होता हो, वो हमारा क्या कहलाता है? वही हमारे जो शब्द होते हैं वो क्या कहलाते हैं? संज्ञा पद कहलाते हैं, संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे हमने दिया लड़का, मोहन, दिल्ली, पुस्तक, प्रेम, ये सब हमारे क्या हैं? ये किसी ना किसी चीज का नाम है। तो ध्यान रखिएगा, इसी आधार पर कुछ लोग संज्ञा को कहते हैं कि संज्ञा बराबर नाम। कुछ लोग इसको नामपद भी बोल देते हैं कि नाम ही होता है। तो संज्ञा को नाम क्यों कहते हैं? तो इस बात को अच्छी तरह से समझ लीजिए। चाहे हमारे सामने कैसी भी स्थिति आती हो, चाहे वो जगह का नाम होता हो, चाहे वो किसी वस्तु का नाम होता हो, किसी व्यक्ति का नाम होता हो, किसी भाव का, भाव जैसे हमने देखा कि आपको किसी के चेहरे पर गुस्से का भाव दिख रहा है, या आपको किसी के चेहरे पर प्यार का भाव दिख रहा है, किसी के चेहरे पे आश्चर्य का भाव दिख रहा है, तो यानी कोई भाव भी अगर होता है और उसका भी हमने नामकरण अगर कर दिया है तो वो सब हमारे क्या कहलाते हैं, संज्ञा पद कहलाते हैं। तो ये बात आप लोगों को अच्छी तरह से पता है। अब हम बात करते हैं संज्ञा के वर्गीकरण की, कि संज्ञा पदों का वर्गीकरण क्या होता है, कैसे करते हैं, तो इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पर। जब हम संज्ञा के प्रकार, संज्ञा के वर्गीकरण या संज्ञा के भेद की बात करते हैं तो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि संज्ञा के भेद को हम दो प्रकार से करते हैं। अब देखो, ध्यान रखिएगा एक बात, हमारे विद्वानों ने व्याकरण को लिखा है और एक विद्वान ने नहीं, अलग-अलग बहुत सारे विद्वानों ने हमारे व्याकरण को लिखा है, अपनी समझ के अनुसार व्याकरण को लिखा है, किसी ने संस्कृत के आधार पर लिखा है। तो विभिन्न प्रकार की किताबों में विभिन्न प्रकार की चीज़ें मिलती हैं, विभिन्न प्रकार के विचार मिलते हैं। तो हम सारे विचारों को यहाँ पर समाहित करने की कोशिश करते हैं। तो उसी में हम देखते हैं कि संज्ञा के भेद लोग दो आधार पर करते हैं। कुछ लोग करते हैं अर्थ के आधार पर कि संज्ञा को अर्थ के आधार पर बांटेंगे। कुछ लोग करते हैं व्युत्पत्ति मतलब उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है, वो उत्पत्ति हुई है उसके आधार पर करते हैं। तो दो प्रकार से बांटा जाता है। अब आपकी परीक्षा में यहाँ से प्रश्न आ जाता है, सीधा सीधा आपसे पूछा जाता है अर्थ के आधार पर संज्ञा कितने प्रकार की होती है। तो आपसे अगर ऐसे प्रश्न आएगा तो आपको बताना है पांच प्रकार की होती है, ठीक है, अर्थ के आधार पर। वो कौन कौन सा? तो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समुदायवाचक, द्रव्यवाचक और भाववाचक। पांच प्रकार से हम इसको अर्थ के आधार पर देखते हैं। फिर दूसरा सवाल आता है व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होंगे, तो इसमें हम आंसर लिखते हैं तीन प्रकार के, यानी कौन कौन सा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, गणीय संज्ञा, अगणीय। अब देखो इनको तो ऊपर जो अर्थ दिए इनको तो हमें विस्तार से पढ़ना है, लेकिन नीचे वालों को एक बार देख लेते हैं। व्यक्तिवाचक का मतलब होता है जो किसी व्यक्ति विशेष के नाम को बोध कराता हो, वो व्यक्तिवाचक में आ जाएगा। अब जब हम गणीय संज्ञा की बात करते हैं तो गणीय शब्द का मतलब होता है गिनती होने योग्य, जिसकी गिनती की जा सके वो क्या कहलाएगी संज्ञा, वो गणीय संज्ञा के अंदर अंतर्गत आएंगी। और दूसरा आता है अगणीय, तो भाई गणीय के आगे अ लगा दिया मतलब जिसकी गिनती ना की जा सके, तो वो हमारे किसके अंदर आ जाएंगी, अगणीय के अंदर आ जाएंगी। तो इस तरह से तीन प्रकार की हमारी ये संज्ञा हो जाती है, किसके आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर। तो अब जब हम इसके बारे में जब इस तरह के विचार आए, अलग-अलग तरह के विचार थे, तो सर्वसम्मत विचार की ओर हम बढ़ते हैं कि सर्वसम्मत विचार हमारा क्या होता है या हमारी परीक्षाओं में जो पूछा जाता है वो क्या होता है, तो हम उस ओर बढ़ते हैं फिर आगे।
तो हम पाते हैं कि आधुनिक जो वर्गीकरण है वो अंग्रेजी के आधार पर हुआ है। जैसे हमारी अंग्रेजी में हमारी जो नाउन है उसको बांटा जाता है, उस तरह से आधुनिक वर्गीकरण रखा गया है और उसी आधार पर हमने संज्ञा के तीन भेद किए हैं। तीन भेद के अंतर्गत हम क्या रखते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। और जातिवाचक को हमने दो उपभेद में बांटा है, समुदायवाचक और द्रव्यवाचक। आखिर हमने इसको दो उपभेद में क्यों बांटा, अलग से न रख के? अब इस तरह से तो हमारी संज्ञा जो है पांच प्रकार की दिखाई दे रही है हमको, यानी पांच शब्द दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसको हमने तीन करके और जातिवाचक के दो उपभेद करके इसको बांटा है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हम देखते हैं कि जो हमारी समुदायवाचक संज्ञा होती है उसके अंदर जातिवाचक शब्द भी निहित होता है और जो हमारी द्रव्यवाचक संज्ञा होती है उसके अंदर भी जातिवाचक हमारा निहित हो जाता है। तो इस वजह से यहाँ पर हमने इसके दो उपभेद करके इसको बांटा है। एक एक करके इसके उदाहरण के साथ इसको विस्तार से इसकी परिभाषा के साथ हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। और आज मैंने आप लोगों के लिए फोटो भी लगाए हैं ताकि आप लोग ना अच्छे से समझ सकें। अब देखो, सबसे पहले हमारे सामने आ गया यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा हमारे यहाँ पर दी हुई है, तो इसकी परिभाषा देखें। अच्छा, इसके साथ मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ कि मान लो आप लोगों को ये जो मैंने यहाँ पे दिया है पीडीएफ, यहाँ पे जो नोट्स बन रहे हैं हमारे, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको ऐसे ही मिल जाए तो मैं आप लोगों को अपने एप्लीकेशन पर दे दूंगी। ये बात आप सब लोगों को मैंने बता चुकी हूँ, फिर से एक बार रिमाइंड करवा दे रही हूँ। अगर आप नहीं भी लिखना चाहते हैं तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। कहाँ से करना है? Nidhi Academy से। Nidhi Academy जो आपका ऐप है प्ले स्टोर पर, वहाँ से कर लेना है। वहाँ सीधा मिल जाएगा आपको, यूट्यूब पीडीएफ के नाम से है। तो चलिए, इसमें व्यक्तिवाचक की परिभाषा क्या है? देखो, हमेशा एक बात याद रखिएगा, हिंदी में परिभाषा से कहीं ज्यादा शब्द ही बता देता है आपको कि इसकी परिभाषा क्या होगी। शब्द कैसे? इसने कहा व्यक्तिवाचक, वो संज्ञा जो किसी व्यक्ति विशेष, अब व्यक्ति क्या होता है अपने आप में स्पेशल, ठीक है। तो हम इसकी परिभाषा देखते हैं। परिभाषा क्या कहती है? जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, विशेष वस्तु, विशेष स्थान या विशेष प्राणी के नाम का बोध कराएगा उन्हें हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब जैसे मैं आपको बताऊं, यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ना, इसका नाम है निखिल। समझ गए क्या नाम है इसका? निखिल है। तो ये क्या हो गया, अपने आप में एक स्पेशल हो गया। ये निखिल है हम जानते हैं, और ये निखिल अपने आप में अनोखा है, स्पेशल, विशेष है, ठीक है। ये जो यहाँ पे आपको लड़की दिखाई दे रही है, इसका नाम है अनुजा।
ठीक है, क्या नाम है? अनुजा। तो ये भी अपने आप में क्या है? स्पेशल है, इसका नाम हो गया। ये है अनुजा, ये है निखिल। अब आपको ये जो फोटो दिख रहा है, इस ये तो आप पहचान गए होंगे, ये एक ग्रह है और ग्रह में भी ये कौन सा ग्रह है? ये है पृथ्वी। तो पृथ्वी के जैसा कोई क्या दूसरा ग्रह है? नहीं है। तो ये भी अपने आप में क्या है? स्पेशल है, विशेष है, एक ही है, अनोखा है। ठीक, इसके बाद हम इसको देखें, देखो बर्फ दिखाई दे रही है, ये बर्फ वाला जो है ना, ये है हिमालय। ये क्या है? हिमालय। तो हिमालय कितने सारे हैं विश्व में? आपको पता है ना, एक ही ही है ना, एक है, विशेष है अपने आप में। इसको भी पहचान गए होंगे, ये है रामचरितमानस। तो आप इसको भी पहचान गए, तो ये भी अपने आप में क्या है? एक ही है ना। ऐसा तो नहीं दस बारह रामचरितमानस लिखी हुई है, एक ही है जो तुलसीदास जी ने लिखी है। तो देखो यहाँ पे आपको ये बात पता चलती है कि हमने ये जाना कि व्यक्तिवाचक जो हमारी संज्ञा है वो क्या है। वो किसी विशेष वस्तु, विशेष व्यक्ति, विशेष प्राणी, विशेष जीव के बारे में बात करती है। जैसे ये निखिल अपने आप में अनोखा है, अपने परिवार के लिए, अपने मित्रजनों के लिए एक स्पेशल व्यक्ति है। जैसे ये अनुजा अपने परिवार में, अपने मित्रजनों के लिए, अपने लोगों के लिए क्या है, एक स्पेशल है। जैसे ये पृथ्वी पूरे विश्व में, या पूरे विश्व की बात करें, विश्व तो इसी के ऊपर है, पूरे ब्रह्मांड में क्या है, एक ही है, अनोखा है, अलग है, स्पेशल है। तो ये व्यक्तिवाचक के अंदर आएगा। जैसे ये हिमालय एक ही है, अपने आप में स्पेशल है, जैसे ये रामचरितमानस ये अपने आप में क्या है, एक ही है, अनोखा है। तो जो एक होती हैं, जो वस्तुएं एक ही होती हैं, जिनके नाम से एक ही का बोध होता है, वो हमारे किस में आते हैं, व्यक्तिवाचक में आते हैं। दूसरा, अब हम इसमें ना वाक्य प्रयोग करके देखते हैं, और अब आप लोगों के सामने टास्क है कि आपको मुझे इस वाक्य के अंदर जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो बतानी है। आपकी परीक्षा में प्रश्न कैसे आता है? आपकी परीक्षा में प्रश्न आएगा इस तरह से, दीपक सुबह से हिंदी पढ़ रहा है। फोटो भी दिया है, ये जो दीपक है ये सुबह से हिंदी पढ़ रहा है। अब आप लोगों को ये बताना है कि इस वाक्य के अंदर वे कौन से शब्द हैं जो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंदर आएंगे, और यही आपका प्रश्न होता है आपकी परीक्षा में। तो जल्दी से अब आप लोगों का यहाँ पर कमेंट आना चाहिए कि दीपक सुबह से हिंदी पढ़ रहा है, क्या इसमें एक ही शब्द है या एक से ज्यादा शब्द हैं जो व्यक्तिवाचक को दर्शाते हैं? तो जल्दी बताइए। हमारे छात्र यहाँ पर एक नाम दे रहे हैं, कह रहे हैं कि दीपक।
दीपक यहाँ पर क्या है, व्यक्तिवाचक है, ऐसा कह रहे हैं। लेकिन मुझे ये भी बताइए कि क्या इसके अंदर कोई और भी शब्द है क्या जो किसमें है, व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंदर अंतर्गत आता है? क्या आपको ऐसा लगता है दीपक के अलावा? दीपक तो बिल्कुल सही है, आप लोगों ने सही माना, इसमें सही चुना है, लेकिन ये भी बताइए क्या दीपक के अलावा भी कोई दूसरा शब्द है क्या जो हमारा किसमें आता है, व्यक्तिवाचक में आता है? जल्दी बताइए। लगभग हमारे आ, सभी छात्र जो हैं वो क्या बता रहे हैं, दीपक बता रहे हैं, लेकिन कुछ छात्रों ने कहा है कि दो नाम हैं व्यक्तिवाचक। हाँ, यहाँ पे हमारे दूसरा भी आंसर सही आया आप लोगों की तरफ से, हिंदी। ठीक है, तो आपको पता है कि ये हिंदी जो है ये क्या है, एक भाषा का नाम है, है ना? तो ये भी अपने आप में स्पेशल है, विशेष है। और दीपक जो है ये भी अपने आप में क्या है, स्पेशल है, विशेष है। तो बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, आप सभी लोग एकदम से समझ गए कि इसमें हमारा जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो कौन सा है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि ये हमारा क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, दीपक और हिंदी। बात समझ में आ गई? चलो बहुत बढ़िया, आप सब लोग तो होशियार हो, एकदम बहुत जल्दी सीख रहे हो, गुड। अगला आता है हमारा जातिवाचक संज्ञा। अब इसको समझेंगे। जातिवाचक संज्ञा की परिभाषा क्या कहती है? जो शब्द किसी प्राणी, वस्तु या समुदाय की पूरी जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, जो शब्द किसी प्राणी, वस्तु या समुदाय की पूरी जाति का, देखो इसको फोकस करिएगा जो मैंने यहाँ पे राउंड किया, पूरी जाति का। अब देखो पूरी जाति का कैसे, वो मैं आपको समझाती हूँ। देखो जैसे हम यहाँ पर बात करते हैं, उदाहरण हमारे सामने दिया हुआ है, हम इसको क्या कहेंगे, हम इसको बोलते हैं फल। ठीक है, क्या कहते हैं हम इसको, फल। तो आप ये बताइए कि इसके अंदर कोई एक तो नहीं है, इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग आ रहे हैं, यानी फल जितने भी प्रकार के होते हैं पूरी जाति को बोध करा रहा है, समझ गए? तो इसलिए जो फल शब्द है वो हमारा क्या होता है, जातिवाचक के अंतर्गत आता है। अब जैसे हम बात करें यहाँ पे, ये हमारा दिया है क्या है, ये है सब्जी। ठीक है, ये शब्द क्या है, सब्जी। अब सब्जी में आप देख सकते हैं जितने भी प्रकार की सब्जी होती है सबका बोध कराती है, कोई एक नहीं, किसी एक सब्जी के बारे में बात नहीं कर रहे, अलग अलग जितनी भी सब्जी होती है तो क्या दिखा रहा है, पूरी जाति को दिखा रहा है। अब जैसे यहाँ पे जो फोटो दिख रहा है आपको, ये आपको पता है इसे हम क्या कहते हैं, गाय कहते हैं। तो ये बताइए क्या ये गाय एक ही होती है या जितनी भी पूरे विश्व में गाय हैं सबको गाय का, गाय नाम से ही हम फोकस करते हैं। तो इसमें जितने भी प्रकार की गाय होती हैं सब आ जाती हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा शब्द हो जाएगा क्या है, जाति को दिखा रहा है, गाय की जाति। हिंदुस्तान में जितने प्रकार की गाय उनकी जाति। अगर हम अमेरिका की गाय के बारे में जानें तो अमेरिका की जितनी गाय, अगर हम रशिया गाय के बारे में जानें तो मतलब कि जितने भी विश्व में प्रकार की गाय पाई जाती हैं, जितनी भी गाय, सबको फोकस करा रहा है ये शब्द गाय। तो ये हमारा किस में आएगा, जातिवाचक में आएगा, जाति को दिखा रहा है। अब देखो यहाँ पे किताबें पड़ी हुई हैं, ये बहुत, अब हम इसको कहते हैं किताब। अब कौन सी किताब भाई, मैथ की किताब, हिंदी की किताब, अंग्रेजी की किताब, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सब तरह की किताबें, मोटिवेशनल किताब, सब्जेक्टिव किताब, हम कितनी सारी किताबों की यहाँ पे जाति को दिखा सकते हैं। तो ये जो किताब शब्द है ये भी किसको दिखा रहा है, ये अपनी किताबों की जाति को दिखा रहा है। अब यहाँ पे देखो इसका, इसे हम क्या कहते हैं, हाथी कहते हैं। अब देखो ये बताओ, ये हाथी जो शब्द है इससे किसी एक के बारे में तो बोध नहीं होता, मतलब पूरे विश्व में जितने भी हाथी होते हैं, चाहे सफ़ेद हाथी हो या ये काला हाथी हो, जो भी हो, जितने भी प्रकार के हाथी आते हैं सबका बोध कराता है। तो यहाँ पे आपको क्या है, ये चीज़ समझ में आ जाती है कि ये क्या है, हमारा जाति को दिखा रहा है। तो यही हमारी क्या हो जाती है, जातिवाचक संज्ञा हो जाती है, जब हम किसी पूरी जाति के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आप लोगों के लिए फिर से एक क्वेश्चन है, जैसे हम वाक्य प्रयोग करते हैं कि टोकरी में फल रखे हैं। अब आपको ये बताना है कि यहाँ पर इस वाक्य के अंदर कौन सा शब्द है जो जाति बोधक संज्ञा के अंदर आएगा, ठीक है, जो किसको दिखा रहा है, मतलब जातिवाचक संज्ञा के अंदर आ रहा है। तो ये आप लोगों को बताना, जल्दी से बताइए फटाफट से। वाक्य दिया है आपका, टोकरी में फल रखे हैं। अब फोटो भी बनाया है ताकि आपको समझ में आ सके। तो टोकरी है, ये टोकरी रखी है, इस टोकरी में फल रखे हुए हैं। अब आपको बताना है जल्दी से फटाफट से, तो जल्दी बताइए, तो फटाफट से बताइए। आ, हमारे यहाँ पर एक छात्र कह रहे हैं कि मैम पल्लवन भी पढ़ाओ, मैं राजस्थान से हूँ, आरएएस मेंस की तैयारी कर रहा हूँ, आपकी शैली में से बहुत प्रभावित हूँ। ओके, हम बिल्कुल तैयारी करेंगे, पलवन की भी तैयारी करेंगे, और मैं आपको ये जो हमारी रेगुलर क्लासेस हैं इससे अलग मैं आपको पलवन की मैं वीडियो दे दूंगी, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया। लेकिन देखो बहुत गलत बात है, अच्छी बात भी है लेकिन गलत बात भी है। जो हमारे यहाँ पे <clears throat> कुछ छात्र हमारे लिख रहे हैं फल, लेकिन कुछ छात्र हमारे लिख रहे हैं फ्रूट्स। तो ये बताइए कि मैंने आप लोगों को फ्रूट बताया है क्या? भाई हिंदी पढ़ रहे हैं हम, हिंदी में रहो।
अगर मान लो आपसे देवनागरी में टाइप नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, समझ गए ना। दे, देवनागरी में अगर आपको नहीं टाइप हो रहा है तो कोई बात नहीं, आप उसे इंग्लिश में ही टाइप करिए, लेकिन हिंदी को हिंदी तो रहने दीजिए, भले ही आप रोमन लिपि में लिखिए, लेकिन कोशिश ये करिए कि अगर आपका जो कीबोर्ड है वो अगर देवनागरी में उसे टाइप कर सके तो कोशिश करिए, क्योंकि अब आप लोग ना हिंदी पढ़ने जा रहे हो, हिंदी को हिंदी रहने दो, इंग्लिश मत बनाओ, क्योंकि हमें अपनी लिपि को भी बचाना है, समझ गए ना। अच्छे बच्चों की तरह हिंदी में सही तरीके से। हम्म तो यहाँ पे हमारे जो छात्र हैं वो लिख रहे हैं कि फल और टोकरी हमारे यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ रहे हैं, तो बिल्कुल सही है। देखो टोकरी भी आ जाएगा, क्योंकि टोकरी कितने प्रकार की होती है, अलग-अलग विभिन्न प्रकार की होती है टोकरी, तो ये भी किसको दिखाता है, एक जाति को दिखाता है, टोकरी की जाति को दिखाता है। और यहाँ पे हमारा जो शब्द दिया है फल, तो ये फल भी हमारा क्या है, फल की जाति को दिखाता है। तो इसके अंदर टोकरी और फल ये हमारे क्या हो गए, ये हमारी जातिवाचक, जातिवाचक संज्ञा हो गई। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, आप सभी लोगों ने बहुत अच्छा प्रयास किया। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला लेते हैं। अगला हमारा आ गया। अब देखो इसमें ये चीज देखिए, जब हमने जातिवाचक देखा था तो जातिवाचक के दो उपभेद देखे थे, तो बस यही है, हम जातिवाचक संज्ञा को दो उपभेद करके देख सकते हैं। इसमें पहला आ गया हमारा द्रव्यवाचक संज्ञा। अब द्रव्यवाचक संज्ञा हमारी क्या होती है, इसको समझ लीजिए। द्रव्यवाचक संज्ञा हम कह सकते हैं जो संज्ञा शब्द ठोस, द्रव, गैस, धातु, अधातु आदि का बोध कराते हों, उन्हें हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। इसको समझने के लिए एक बात ध्यान रखिएगा कि जब आप विज्ञान पढ़ते हैं, मतलब जब आप साइंस पढ़ते हैं, तो उस साइंस में, उस विज्ञान में आप जिन जिन वस्तुओं को ठोस, द्रव, गैस, धातु और अधातु इनके अंतर्गत पढ़ते हैं, उन्हीं उन्हीं वस्तुओं का, उन्हीं उन्हीं चीज़ों का जब नाम आता है, नामकरण होता है, तो वो हमारा किसके अंदर आता है, द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। जैसे हम उदाहरण पे देख सकते हैं, तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ये क्या है हमारा कोयला। जैसे कोयला शब्द हो गया तो ये किसको दिखा रहा है हमारा, ये हम देखें तो ये हमारे अधातु को दिखा रहा है। ठीक है, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि ये हमारा क्या हो गया, द्रव्यवाचक हो गया। जैसे ये आ गया हमारा क्या है, ये हीरा हो गया। ठीक है, जैसे हम इसको देखें ये क्या हो गया, ये सोना हो गया। अब ये सोना क्या है, वो चांदी सोना जो होता है ना, सोना चांदी, ये वही है, सोने वाला सोना नहीं है। ठीक है, तो ये आपको पता चल गया है सोना क्या दिखा रहा है, ये हमारे धातु को दिखा रहा है। जैसे ये क्या है, ये आपको नजर आ रहा होगा, ये तो तेल है किसी चीज का। ठीक है, तो तेल क्या दिखा रहा है, द्रव होना दिखा रहा है। ये क्या है, ये पानी है। ठीक है, पानी का फोटो है देखो।
पानी का फोटो बनाने में हम कामयाब हो गए, समझ गए, पानी को हमने ऐसे ही उछाल दिया। तो अब देखो ये जो हमारा तेल है, पानी है, ये किसको दिखा रहा है, ये द्रव को दिखा रहा है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जो हमको यहाँ पे चीज़ें दिखाई दे रही हैं वो हमारी किसके अंतर्गत आती हैं, ठोस, द्रव, गैस, धातु और अधातु, इनमें से किसी ना किसी एक चीज़ के अंतर्गत आ रही हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी क्या कहलाएंगी, ये द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाएंगी। बात समझ में आ गई। और मैंने आपको हिंट दी ही कि जब आप विज्ञान में जिन शब्दों को ठोस, द्रव, गैस, धातु और अधातु इनके अंतर्गत पढ़ते हैं, जिनके नाम, वो हमारे किसके अंदर होता है, द्रव्यवाचक के अंदर होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं। अब जल्दी से प्रश्न बता दीजिए। वाक्य प्रयोग किया है, जहां कोयला होता है वहां हीरा भी हो सकता है। इस वाक्य में आपको बतानी है द्रव्यवाचक संज्ञा। जल्दी से बताइए, मैं इंतजार कर रही हूं। छात्र कह रहे हैं कि मैम कोर्स कितने का मिलेगा। देखो आप हमारे एप्लीकेशन पर जाइए, वहां पर अलग-अलग तरीके के अलग-अलग कोर्स दिए हैं, अलग-अलग प्राइस में दिए हुए हैं, तो वो आप देख सकते हैं। अभी तो मुझे ऐसे ठीक से याद भी नहीं रहता, ठीक है। तो आप लोग एप्लीकेशन पर जाइए। एप्लीकेशन है हमारा हिंदी एकेडमी, जिस पे फोटो लगा हुआ है, आप सभी लोग पहचानते हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन पे जाके आप देख सकते हैं। चलिए अब जल्दी से आंसर बताइए कि इस वाक्य के अंदर, ये जो हमारा वाक्य है जहाँ कोयला होता है वहाँ हीरा भी होता है, इसके अंदर आप लोगों को बताना है कि इसमें द्रव्यवाचक संज्ञा कौन सी है। फटाफट से आप लोगों के आंसर का इंतजार कर रही हूँ। <clears throat> बहुत बढ़िया, आप सभी लोग होशियार हो गए हो वैसे, है ना, बहुत सुंदर। सभी का आंसर आ रहा है कि कोयला और हीरा। तो बहुत बढ़िया, कोयला और हीरा यहाँ हमारे क्या हो जाएंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाएंगे। तो कोयला और हीरा हमारे द्रव्यवाचक संज्ञा में आ जाते हैं, ठीक है। देखो ध्यान रखिए इसमें द्रव्यवाचक द्रव्यवाचक संज्ञा के अंदर आ गए कोयला और हीरा। बहुत बढ़िया, आप सभी लोगों ने सही आंसर दिया। आगे बढ़ते हैं, अगला आता है हमारा समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा को हम देखेंगे, इसकी परिभाषा क्या कहती है। देखो ऐसे तो आपके शब्द से ही सबकी पहचान हो रही है, लास्ट में आपको शॉर्ट ट्रिक बताने वाली हूँ। अभी तो हम पढ़ रहे हैं, देखो जब हम पढ़ते हैं तब हमें एक चीज़ को ना अच्छी तरह से समझ के पढ़ते हैं, फिर बाद में जब एक बार हम लॉन्ग मेथड पढ़ लेते हैं ना, लंबा वाला तरीका जान लेते हैं, फिर उसके बाद हमें मिलता है शॉर्ट ट्रिक, जिसे हम कहते हैं शॉर्ट ट्रिक। तो ध्यान रखिए, शॉर्ट ट्रिक कभी किसी दूसरे की बनाई हुई नहीं फॉलो करनी है, शॉर्ट ट्रिक अपने आप बनानी है। और आज आप ही लोग बनाएंगे शॉर्ट ट्रिक, संज्ञा के लिए, और वो अपने पास रख लेनी है जो आपको परीक्षा में मदद करेगी। तो सबसे पहले अब इसे समझते हैं, फिर नाम से हम देख सकते हैं समूह, वो संज्ञा जो समूह का बोध कराती हो। परिभाषा क्या कह रही है? जो संज्ञा शब्द समूह का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? समूहवाचक संज्ञा, या ये इनको हम समुदायवाचक संज्ञा के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, दूसरा नाम आप लिख सकते हैं यहाँ पर, समूहवाचक कह सकते हैं या समुदाय, आपको कहीं कहीं लिखेगा ना समुदायवाचक, ठीक है, ये भी दिख जाएगा, तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, तो हम इन्हें समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा के नाम से भी जानते हैं। और आगे लिखा है ये हमेशा एक वचन होते हैं। चलो ये तो वचन के लिए हमने याद कर लिया, अक्सर ये हमारे क्या होता है, एक वचन में आते हैं। अब हम इनका यहाँ पे उदाहरण देखते हैं, जैसे ये हमें फोटो दिख रहा है तो हम इसे देख सकते हैं, इसे क्या कहेंगे हम? परिवार। अब देखिए कैसे ये समूह है। आपको पता है इस परिवार में मम्मी पापा और दोनों बहन भाई हैं, तो ये एक परिवार बन गया। तो इसमें क्या है, समूह है इन चार लोगों का, चार लोगों का हो सकता है, पांच लोगों का हो सकता है, तीन लोगों का हो सकता है, इससे और भी ज़्यादा लोगों का हो सकता है। तो परिवार में क्या है, लोग होते हैं इकट्ठे, ठीक है, कई सारे लोग होते हैं, तो वो किसको दिखाते हैं, समूह को दिखाते हैं। तो इसलिए हमारा जो परिवार शब्द है ये हमारा किस में आ जाता है, समूहवाचक में आ जाता है। अब ये जो दूसरा हमारा फोटो दिया है ये है हमारा फौज, चाहे हम इसे फौज कहें, ठीक है, हम इसे सेना भी कह सकते हैं, ठीक है, दोनों शब्द आ गए, समझ गए। हम इसे फौज कहें या हम इसे सेना कहें, इन दोनों शब्दों के पीछे हमको ये पता चलता है कि जब हमारे सैनिक एक जगह इकट्ठा होते हैं, किस में आते हैं, एक समूह में आते हैं, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, फौज या सेना कहलाते हैं। तो ये दोनों ही शब्द हमारे क्या हो गए, समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ गए। बात समझ में आई। अब देखो ये जो फोटो दिख रहा है, ये फोटो है हमारा किसका, मेला का। किसका, मेला। अब आपको पता है ना मेला शब्द कैसे बनेगा, मेला शब्द हमारा बनता है समूह से, ठीक है। मेला शब्द कैसे बनता है, समूह से। अब देखो इसमें आप देख सकते हैं कोई एक व्यक्ति तो है नहीं, इसमें बहुत सारे लोग हैं। कोई झूला झूलने वाला है, कोई झूला झुलाने वाला है, कोई दुकान पे बेच रहा है, तो कोई सामान खरीद रहा है। तो इन सब का जो समूह मिलकर बनता है वो क्या कहलाता है, मेला कहलाता है। तो इसी शब्द को हम क्या कहेंगे, समूहवाचक में रखेंगे, क्योंकि ये किसको दिखा रहा है, समूह को दिखा रहा है। तो हमें बात समझ में आती है कि समूहवाचक संज्ञा हमारी क्या होती है, जो किसको दिखाती है, समूह को दिखाती है, वो हमारी क्या होती है, समूहवाचक या हम समुदायवाचक कहें। और इसके अंदर जो शब्द इसको फोकस करते हैं वे सारे शब्द हमारे क्या कहलाते हैं, समुदायवाचक या समूहवाचक में आते हैं। चलो इसके बारे में थोड़ा सा बताओ।
जैसे हमारा यहाँ पर उदाहरण दिया है, मैं अपने परिवार का सबसे अच्छा बच्चा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा परिवार है और इस परिवार का जो ये बच्चा है जो स्माइल कर रहा है, ये बच्चा कह रहा है कि मैं अपने परिवार का सबसे अच्छा बच्चा हूँ। इस वाक्य के अंदर आपको बताना है समुदायवाचक यानी समूहवाचक संज्ञा को। तो इस वाक्य के अंदर वह कौन सा शब्द है जो समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ रहा है? जल्दी से बताइए फटाफट। हमारे छात्र कह रहे हैं पता ही नहीं चलता, आपकी क्लास में आकर पढ़ाई में डूब जाता हूँ। बहुत बढ़िया, ऐसा ही होना चाहिए। जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको समय का पता ही न चले कि कितना समय हो गया और आप पढ़ाई में आनंद लें, यही तो असली पढ़ाई होती है, है ना। हम्म, और यही बताता है कि आप सच्चे स्टूडेंट हैं, अच्छे छात्र हैं, अच्छे विद्यार्थी हैं। बहुत बढ़िया, एकदम से आनंद लेके पढ़ना है, समझ गए? तो हाँ, हमारे छात्र ने पूछा है कि स्कूल, कॉलेज, ऑफिस समूहवाचक संज्ञा हैं क्या? बिल्कुल, ये सब समूहवाचक हैं क्योंकि इनके पीछे किसी समूह का बोध हो रहा है। अब लोग, अब आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए। अब आप दुनिया के तमाम शब्दों में पहचान कर सकते हैं कि वो समूहवाचक है या नहीं। बहुत बढ़िया, यही तो आप लोगों को समझना। अरे आप तो स्मार्ट बच्चे हो, आप तो बहुत होशियार बच्चे हो, यूं ही समझ जाते हो। चलो तो बहुत बढ़िया, आप सभी लोगों ने एकदम बेहतरीन तरीके से बताया। यहाँ पर आ जाएगा परिवार। तो परिवार शब्द हमारा क्या हो गया, जिस किसको दिखा रहा है, समूह को दिखा रहा है, जो समुदाय को दिखा रहा है। तो परिवार शब्द हमारा यहाँ क्या हो जाएगा, समूहवाचक हो जाएगा, समूहवाचक संज्ञा। चलो आगे बढ़ते हैं जल्दी से फटाफट से अगला पॉइंट लेते हैं। अगली संज्ञा हमारी आ गई भाववाचक संज्ञा, जो किसको दिखा रहा है, हमारे भावों को दिखा रहा है। तो जल्दी से देखते हैं इसकी परिभाषा फटाफट से। जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुण, दोष, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध होता है, वे भाववाचक संज्ञा शब्द कहलाते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे थोड़ी सी एक बात और साथ में लिख दी है कि भाववाचक संज्ञा जो है वो स्वतंत्र होती हैं और कुछ भाववाचक जो संज्ञाएं हैं वो प्रत्ययों को जोड़कर बनाई जाती हैं। अब ये वाली चीज़ तो बाद में है हमारी कि प्रत्ययों को जोड़ के बनाई गई हैं और क्या चीज़ है, इनको तो बाद में बात करते हैं। अब पहले आप ना यहाँ पर बताओ जो ये भाव दिए हैं इसमें हम अगर उदाहरण देखें तो इनमें कौन-कौन सा उदाहरण हमारे सामने आएगा। जैसे देखो ये भाव दिख रहा है ना, इसको हम क्या कहेंगे, क्रोध कहते हैं ना, क्रोध, गुस्सा। तो ये क्रोध शब्द हमारा क्या हो गया, भाववाचक संज्ञा के अंदर आ गया। अब ये देखो ये आंखें मोटी मोटी करके देख रहा है, तो इससे आपको क्या समझ में आता है कि इसको शौक लगा है, है ना, इसको बड़ा आश्चर्य हुआ है। तो हम कहेंगे ये क्या है हमारा, आश्चर्य।
समझ गए? तो यहाँ हमें आश्चर्य हो रहा है तो आश्चर्य शब्द भी हमारा किसमें आएगा, भाववाचक संज्ञा के अंदर आएगा। अब यहाँ पर ये हंस गया है, इसे हंसी आ रही है तो हम इसे कहेंगे हंसी। तो ये जो हंसी है ये हमारी क्या हो गई, या हमें इसे प्रसन्नता कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा भाव हो गया। अब यहाँ पे ये एकदम से दिखा रहा है ना, एकदम प्रेम वाली भावना आ रही है, ठीक है, प्रेम या प्यार। तो ये शब्द हमारा क्या हो गया, ये भी हमारा क्या हो गया, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आ गया। तो यहाँ पे हमको ये बात पता चलती है कि ये क्रोध, आश्चर्य, हंसी, प्रेम, प्यार, ये सारी चीजें हमारी किसके अंतर्गत आती हैं, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आती हैं। तो बात समझ में आ गई ना आप लोगों को कि हमारे भाववाचक संज्ञाएं कौन-कौन सी होती हैं। तो अब इसके बारे में चलो ये तो आपने फोटो से समझा, इसके अलावा और किस तरीके से आप पहचान कर सकते हैं भाववाचक संज्ञा की, तो वो आप समझ लीजिए। जैसे मान लो आप इसे ऐसे समझिएगा कि भाववाचक वे संज्ञाएं होती हैं जिन्हें हम केवल महसूस कर सकते हैं, हम देख नहीं सकते, हम छू नहीं सकते। तो आप कहेंगे मैम हम तो देख पा रहे हैं इनको, ये जो हैं यहाँ पर इनको तो हम देख पा रहे हैं, क्रोध को भी देख पा रहे हैं, आश्चर्य को भी देख पा रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा हम इनको देख नहीं पा रहे, केवल महसूस कर पा रहे हैं। किस किस वजह से, कैसे कर रहे हैं, तो ये ना इनका क्या है, ये मुखौटा है, मतलब मुख है, ठीक है। तो इसके मुख पर जब ये लाल पीला हो गया ना, तो हमको समझ में आ गया इसको क्रोध आ गया। देख पा रहे हैं हम उसके चेहरे को ही, तो हमें समझ में आ जाता है कि ये गुस्से में आ गया, क्रोधित हो गया, तो तब हमें समझ में आता है क्रोध का भाव है, तो ये हमें महसूस होता है। फिर जब हम बात करते हैं तो आंखें चौड़ी चौड़ी करके देखता है, हाँ अच्छा, तो हमें समझ में आता है ये ना एकदम से शॉक्ड में चला गया, इसको आश्चर्य हो रहा है, तो हम पहचान कर पाते हैं। लेकिन देख तो अगर देखें तो हम उसके मुख को ही देख रहे हैं ना, मुख तो वही दो, दो आंखें एक नाक है ना, वही रहता है। तो हम इसके आश्चर्य के भाव को पकड़ पाते हैं, मतलब महसूस कर पाते हैं। जब अब वो हंसता है जोर से ठहाके लगा के हा हा करके हंसता है, तो हमें समझ में आता है, तब भी हम उसके चेहरे को देख रहे हैं, लेकिन हमें समझ में आता है, मतलब महसूस होता है कि ये अब हंस रहा है, इसको हंसी आ रही है, है ना। और जब वो ऐसे बड़ा प्यार वाला चेहरा करके देखता है तो हमें समझ में आता है कि उसके मन में क्या है, प्रेम आ रहा है, तो हमें महसूस होता है ये। तो ध्यान रखिएगा, भाववाचक संज्ञाएं केवल हम महसूस कर पाते हैं। अब जैसे मान लो शब्द आ गया लंबाई, चौड़ाई, तो ये ये सब भी हमारी क्या होती है, भाववाचक संज्ञा होती है। अब बहुत सारे छात्र हमारे कहते हैं कि मैम हमको आ, हमने तो लंबाई चौड़ाई को देखा है, तो देखो एक इसके साथ उदाहरण और समझा देती हूँ। जैसे मान लो कभी हमारे शब्द है लंबाई, ठीक है, अब ये लंबाई शब्द है, ये भी हमारी भाववाचक संज्ञा है। आप कहेंगे कि हम तो लंबाई देख पाते हैं कि जैसे देखो, जब मैं एक साल पहले अपने घर गया था तो ये मेरा भतीजा था, तो ये इतना बड़ा था, लेकिन जब मैं दोबारा दूसरी साल में घर गया तो ये इतना बड़ा हो गया, ये लंबा हो गया, तो इसकी तो लंबाई बढ़ गई, तो इतने से इतनी लंबाई इसकी बढ़ गई ना, ये वाली लंबाई बढ़ गई, तो मैंने तो देख ली, तो फिर आप कैसे कह सकती है कि ये महसूस की? तो ध्यान रखिएगा, हमने जब पहले देखा था, जब इतना छोटा था, तब भी इसके शरीर को देखा था, समझ रहे हैं ना, हमने तब भी इसके शरीर को देखा था, और जब ये बड़ा हुआ ना तब भी हमने इसके शरीर को ही देखा। हमें ये महसूस हुआ कि ये तब तो इतना ठिगना सा था, अब ये क्या हो गया, लंबा हो गया है। तो ये चीज़ हमको क्या हुई, महसूस हुई, समझ रहे हैं ना बात को। तो लंबाई जो शब्द है, जो कि लंबा विशेषण से बनी है, जिसमें हमने प्रत्यय लगाकर बनाया, तो ये हमारी क्या है, ये हमने इसको महसूस किया है, तो ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगी। तो ये बात ध्यान रखिएगा, तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलो, तो अब इसके साथ यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे अब इसके साथ एक चीज़ और बताती हूँ। जैसे हमने ये वाली चीज़ तो देखी, इसी के साथ साथ जब हम आ, आगे बढ़ते हैं, आप कहेंगे कि मैडम ये तो संज्ञा जो शब्द आ गए तो बड़े आसानी से आपने बता दिए, क्या इतनी आसान होती है? लेकिन कई बार तो हमारी परीक्षा में ऐसा आता है कि जैसे परिवार शब्द हमने समूह में पढ़ा, लेकिन कभी-कभी जातिवाचक में लगाने को आ जाता है, या जैसे गांधी शब्द जो है वो व्यक्तिवाचक है, लेकिन कभी-कभी हमें जातिवाचक में लगाने को आ जाता है। तो ये कैसे होता है? प्रॉब्लम तो यहाँ होती है, बाकी तो हमको सब समझ में आता है। जैसे कि हमने इसका, अगर हम इसकी क्या देखें, मान लो हम इसका शॉर्ट ट्रिक अगर बनाएं तो कहाँ गया हमारा ये वर्गीकरण, यहाँ पे हमने बनाया। तो जब हम इसका शॉर्ट ट्रिक बनाएं तो हमको समझ में आ गया ना, जहाँ पर किसी विशेष व्यक्ति का बोध होगा तो वो क्या कहलाएगा, व्यक्तिवाचक कहलाएगा। जब किसी की जाति का बोध होगा तो क्या कहलाएगा, जातिवाचक कहलाएगा। और जब किसी भाव का बोध होगा तो क्या कहलाएगा, भाववाचक कहलाएगा। जब इसके भेद में जाते हैं तो जब किसी समूह का बोध होगा तो समूहवाचक या समुदायवाचक कहलाएगा, या जब किसी द्रव यानी ठोस द्रव गैस का बोध होगा तो द्रव्यवाचक कहलाएगा। तो सीधा सिंपल सी शॉर्ट ट्रिक बन गई। लेकिन फिर मुद्दा उठता है कि कई बार ऐसे शब्द होते हैं जो व्यक्तिवाचक होते हुए जातिवाचक में आ जाते हैं, या कई बार वो हमारे समुदायवाचक होते हुए जातिवाचक में आ जाते हैं, या द्रव्यवाचक होते हुए जातिवाचक में आ जाते हैं। तो हमें कब कहाँ क्या डिसीजन लेना है, ये वाली बात समझने वाली है। तो संज्ञा में जो ट्विस्ट है जो हमारी परीक्षाओं में आता है वो ये है, और ये भी आप लोग चुटकी बजाते हुए कर देंगे।
जैसे मानो यहाँ पर अब मैं आप लोगों को बताती हूँ। अच्छा, इसके साथ साथ एक चीज़ और आप लोगों को मैं बताना चाहती हूँ। जैसे आप लोग हमारे जो कोचिंग में आप फ़ोन करते हैं तो एक नंबर हमारा पहले था जिसके लास्ट में सिक्स थ्री था, सेवन टू से शुरू होता है, तो उस वाले फ़ोन पर आपके ना बहुत कम ही आपकी कॉल उठती है। तो कई बार जब आपकी कॉल का कोई रिप्लाई नहीं मिलता है तो आप इस वाले नंबर पर कॉल करिएगा, ठीक है। आजकल ये नंबर आपका आईवीआर पे है, इस पे आपकी कॉल रिसीव हो जाती है। वो नंबर केवल और केवल व्हाट्सएप के लिए है, तो इस वजह से आपकी कॉल वहाँ पर नहीं उठ पाती, जो सेवन टू से शुरू होता है और सिक्स थ्री पे ख़त्म होता है। तो वो उस वाले नंबर पर आप कॉल ना करके अब इस वाले नंबर को सेव करिएगा, ठीक है, यहाँ हम लोगों से बात करने के लिए। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए। चलिए, तो यहाँ पे अब हम बात करते हैं कि जब हम संज्ञा का परिवर्तन करते हैं तो उस समय हम कैसे पहचान करेंगे। दो वाक्य यहाँ पर दिए हुए हैं। पहला वाक्य, भारत की आज़ादी में गांधी जी का बहुत बड़ा योगदान था, ठीक है। इसमें जो यहाँ पर गांधी जी शब्द आया है, आपको इसका संज्ञा बताना है, यानी इसकी संज्ञा बतानी है, सॉरी, ठीक है, इसकी संज्ञा बतानी है आपको कि भारत की आ, भारत की आज़ादी में गांधी जी का बहुत बड़ा योगदान था। इसको वाक्य नंबर वन करेंगे हम और इसको वाक्य नंबर टू। और दूसरा वाक्य है, भारत की सत्ता पर सिर्फ गांधी परिवार का अधिकार नहीं हो सकता। तो ये गांधी और ये गांधी, अच्छा इसको ऐसे कर लेते हैं, मैंने पूरा जी तक लगा दिया, केवल गांधी शब्द लेते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि वाक्य नंबर वन में जो गांधी है ये कौन सी संज्ञा है और वाक्य नंबर टू में जो गांधी शब्द है ये कौन सी संज्ञा है। दोनों में परिवर्तन हो रहा है, तो जल्दी से बताइए, आप लोगों का आंसर आना चाहिए। ऐसे लिख के दीजिएगा, वन वाक्य वन वाक्य टू, ठीक है, इस तरह से टू डाल के वन में ये टू में ये, इस तरह से बताइएगा। हम्म, जल्दी से बताइए फटाफट फटाफट से। बहुत सुंदर, आप लोग मेरी तारीफ भी लिख रहे हैं, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। और मैं आपकी कमेंट अपने मन में पढ़ लेती हूँ, जो मेरी तारीफ वाले आप कमेंट लिखते हैं ना, उनको मैं मन मन में पढ़ लेती हूँ, क्योंकि मैं अपने मुंह से ऐसे नहीं दोहराती, थोड़ी थोड़ी सी अलग हूँ, है ना। <laughs> तो इसलिए आप लोग, आप लोग मेरी तारीफ लिख रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। और जल्दी से आप आंसर भी बताइए फटाफट से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। और यही चीज़ मैं बता आप लोगों से कह रही हूँ कि आप लोग जब आ, पसंद करते हैं मेरे पढ़ाने के तरीके को, तो ध्यान रखिए जब आप लोग सेलेक्ट हो जाएंगे, जॉब लग जाएगी, तो मुझे मिठाई खिलाने ज़रूर आइएगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, फिर पता चले कि पढ़ने के बाद बाद में मैडम को भूल जाए। हाँ चलो बहुत बढ़िया।
तो यहाँ पे हमारे छात्र लिख रहे हैं कि फर्स्ट में व्यक्तिवाचक और जातिवाचक। अच्छा, कुछ छात्रों ने यहाँ पे जातिवाचक और भाववाचक भी लिखा है। देखो बात को समझो, अब यहाँ पे ध्यान देना कि भारत की आज़ादी में गांधी, जब हम पहले वाले वाक्य को पढ़ते हैं कि भारत की आज़ादी में गांधी जी का बहुत बड़ा योगदान था, तो पहले वाले वाक्य में गांधी शब्द का मतलब हमें किससे आता है? महात्मा गांधी से आता है, ठीक है। और महात्मा गांधी वो कौन है? एक ही है, ठीक है। तो ये हो गई व्यक्तिवाचक। जब हम इसके बारे में देखते हैं तो ये क्या हो गई हमारी व्यक्तिवाचक, समझ गए। जब हम इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई। और जब हम दूसरे वाक्य की बात करते हैं कि भारत की सत्ता पर सिर्फ गांधी परिवार का अधिकार नहीं हो सकता, तो इस गांधी शब्द से हमें बहुत सारे लोगों का बोध होता है, ठीक है, बहुत सारे लोगों का। तो जब बहुत सारे लोगों का बोध होता है यानी एक प्रकार की जाति को दिखा रहा है, समझ गए। जैसे कहते हैं गांधी परिवार है, तो वो क्या दिखा रहा है? उधर की जाति को दिखा रहा है। तो जाति को दिखा रहा है तो ये क्या हो जाता है? हमारा जातिवाचक हो जाता है यहाँ पर। और यही ट्विस्ट होता है आपके एग्जाम में। आपको जब कभी वाक्य प्रयोग करके शब्द दिया होता है और उसको रेखांकित करके दिया हो और तब आपसे पूछा जाए कि इसमें संज्ञा कौन सी है, तो बड़ी ही सावधानी से आपको उसका आंसर देना होता है, ठीक है, बहुत सावधानी से आप उत्तर दें। तो चलिए अब ये आप लोगों को समझ में आ गया। तो दूसरा प्रश्न फिर आपके सामने है। दूसरा प्रश्न है, इसमें भी आपको बताना है। पहला वाक्य, मेरा परिवार दिल्ली में रहता है। इस वाक्य में पहले जो शब्द है परिवार शब्द, इसमें आपको संज्ञा बतानी है। और जो दूसरा वाक्य यहाँ पे दिया है इसमें भी इस कॉलोनी के सभी परिवारों को एक पहचान पत्र दिया जाएगा। अब इन दोनों वाक्यों के अंदर आपको संज्ञा बतानी है कि पहले वाक्य में जो परिवार शब्द है उसकी संज्ञा क्या है और दूसरे परिवार में जो दूसरे वाक्य में जो परिवार शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा है। तो जल्दी से बताइए फटाफट से। अच्छा, हमारे छात्र हैं विनय त्यागी, कह रहे हैं हमें भी ऐसे ही पढ़ाया करो मैम जी। अच्छा, ऑनलाइन वाले छात्र बोल रहे हैं कि हमारी क्लास में, अरे आपको ऑनलाइन क्लास में फोटो दिखा के पढ़ाऊंगी। <laughs> चलो ठीक है, आपको भी ऐसे ही पढ़ाऊंगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। <laughs> हमारे छात्र अनुराग तिवारी कह रहे हैं कि मैडम हमें ऐसे क्यों नहीं पढ़ाया।
अरे ऐसा कुछ नहीं है, मैंने आप लोगों को भी ऐसे ही पढ़ाया है, लेकिन आप सभी लोग जो है वो शुरुआत में जब आते हैं, जब हिंदी को शुरू में शुरू शुरू में पढ़ते हैं, तब आपको वो क्या लगता है, आपको लगता है कि पता नहीं भार है। लेकिन आप लोग जब बैच ख़त्म कर लेते हैं, एक बार आप रिवीजन बैच लीजिए ना, तब आपको समझ में आएगा मैं हमेशा से ऐसे ही पढ़ाती हूँ, ऐसा नहीं आपको खूब मतलब अच्छे से ही पढ़ाती हूँ। चलो <laughs> आगे बढ़ो। अब देखिए आप लोग कह रहे हैं कि ऐसे यहाँ पे हमारे एक छात्र हैं जो आके जिन्होंने लिखा, मतलब वो वाली कमेंट लिखी है जिससे एक तो मेरे दिल को चोट पहुंचती ही पहुंचती है और मैं रौद्र रस में आ जाती हूँ। यहाँ पे लिखा है रिकॉर्डिंग क्लास है ये। अब रिकॉर्डिंग क्लास इसलिए लग रही है ना उनको क्योंकि मैं कमेंट नहीं ले रही हूँ आप लोगों की। <laughs> खैर चलो जाने दो, ऐसे लोग ना ऐसे ही सोचेंगे। अब भाई जिनको लग रहा है रिकॉर्डिंग क्लास है वो मत पढ़ो, छोड़ के चले जाओ, आप क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, है ना। <laughs> बहुत बढ़िया है, चलो ठीक है। तो क्या बताया आप लोगों ने, <clears throat> मेरा परिवार जो पहला शब्द है, ये परिवार हमारा क्या है, जो दिखा रहा है समूह को दिखा रहा है, तो ये हमारा किसमें आएगा, समूहवाचक में आएगा। <coughs> समूहवाचक के अंदर आ जाएगा। देखो ध्यान देना, यहाँ पे कहा है कि मेरा परिवार दिल्ली में रहता है, तो इस परिवार के पीछे समूह का ही बोध हो रहा है, इसलिए समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। जब हम दूसरे वाक्य को पढ़ते हैं, इस कॉलोनी के सभी परिवारों को एक पहचान पत्र दिया जाएगा, तो यहाँ पे जो ये बात हमसे कही गई है कि इस कॉलोनी के सभी परिवार, तो आपको एक बात समझ में आती है कि पूरी कॉलोनी के परिवारों की बात हो रही है, मतलब परिवार के पीछे किसको दिखा रहा है, उसकी जाति को दिखा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, हमारा जातिवाचक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जातिवाचक हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों को ये बात समझ में आती है कि यहाँ पर हमने जो संज्ञा पढ़ी तो पूरी संज्ञा हमारे यहाँ पे समाप्त हो जाती है, और आपकी परीक्षा में जो ट्विस्ट होता है लास्ट में, वो आपको वाक्यों के प्रयोग से ही समझना होता है। आपकी संज्ञा इसी तरह से होती है, बहुत सिंपल है आपकी हिंदी। आप जरा एक बार प्यार से हिंदी को देखो तो सही, वो आपको यूं ही समझ में आ जाती है। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और समय हो चला है, हम लोग अपनी क्लास को फिनिश करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों को एक बार फिर से बता देती हूँ, अगर आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस लेनी है तो आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। जैसे बहुत सारे छात्र कहते हैं कि मैम हमें क्लास चाहिए, लाइव क्लास लाइव बैच अगर आपको लेना है तो सामान्य हिंदी लाइव बैच में जाइए। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें सारी क्लासेस एक साथ मिल जाएं तो वहाँ पर आप सामान्य हिंदी कंप्लीट बैच यहाँ पर आप इसे ले सकते हैं। इसमें आपके एग्ज़ाम्स के अनुसार भी हैं, जैसे आपके एग्ज़ाम होते हैं उसके अनुसार क्लासेस दी हुई हैं, तो वो ले सकते हैं।
तो और ये जो मैंने आज आप लोगों को पढ़ाया, अगर इसकी पीडीएफ आप लोगों को देखनी है तो आपको यहाँ जाकर देखना है, यूट्यूब पीडीएफ जो आपका दिया हुआ है ये बॉक्स, इसमें मिल जाएगा। अभी तुरंत नहीं, ये आपको कल तक मिल जाएगा या रात में एक या दो घंटे के बाद तक आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसे देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं यहाँ पर। चलिए तो फिर आज की क्लास में इतना ही ज्ञान काफ़ी है। मिलते हैं फिर अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ।